यूँ तो Uttar Pradesh का पीलीभीत टाइगर रिजर्व अपनी बढ़ती बाघों की संख्या के चलते लगातार सुर्खियों में बना रहता है, लेकिन कई बार जंगल से सटे इलाकों से मानव वन्यजीव संघर्ष की घटनाएँ भी सामने आती रहती हैं। हाल ही में पीलीभीत के न्यूरे इलाके के रहने वाले एक मजदूर की उत्तराखंड की सीमा के एक फार्म में बाघ के हमले में मौत हुई थी। वन विभाग के अधिकारियों की माने तो ये tiger उत्तराखंड की सुरई रेंज से निकलकर इस इलाके में चहलकदमी करता देखा गया था और गन्ने के खेत में छिलाई के काम के दौरान इसने मजदूर पर हमला कर दिया। इस हमले में मजदूर को अपनी जान से हाथ धोने पड़े थे। आपको बता दें कि यह पहला मौका नहीं है जब इस इलाके में बाघ के हमले में किसी ने अपनी जान गंवाई हो। बीते साल नवंबर दिसंबर के महीने में भी तीन लोगों की tiger के हमले में मौत की खबर सामने आ चुकी है। अगर ग्रामीणों की माने तो हाल ही में मजदूर को मौत के घाट उतारने वाला tiger एक बार फिर से उस इलाके में देखा गया है। ऐसे में वन विभाग के अधिकारियों ने कैमरा ट्रैप लगाकर अब tiger की निगरानी शुरू कर दी है। वैसे तो वन विभाग के अधिकारियों के मुताबिक यह बाघ उत्तराखंड की सुरई रेंज से निकलकर इस इलाके में आया है, लेकिन इस इलाके में तमाम यूपी के गाँव भी पड़ते हैं। ऐसे में ग्रामीणों की सुरक्षा को देखते हुए सामाजिक वानिकी की टीम अब tiger की निगरानी में मुस्तैद हो गई है। पूरे मामले पर अधिक जानकारी देते हुए tiger की निगरानी में तैनात वन दरोगा सोनी सिंह ने बताया कि चार कैमरा लगाकर tiger की निगरानी की जा रही है। जिस फार्म में मजदूर की बाघ के हमले में मौत हुई थी, उसके ही आसपास के इलाकों में यह बाघ फिर से देखा जा रहा है। अब tiger की इस चहलकदमी ने इस इलाके में रहने वाले दर्जनों गाँव के ग्रामीणों की चिंता बढ़ा दी है। दूसरी ओर बाघ की लगातार आबादी में चहलकदमी वन विभाग के लिए भी चिंता का सबब बनी हुई है। यूँ तो Uttar Pradesh का पीलीभीत टाइगर रिजर्व अपनी बढ़ती बाघों की संख्या के चलते लगातार सुर्खियों में बना रहता है, लेकिन कई बार जंगल से सटे इलाकों से मानव वन्यजीव संघर्ष की घटनाएँ भी सामने आती रहती हैं। हाल ही में।